सातवें भाव के स्वामी बुध के लिए विवाह की भविष्यवाणी क्या है? जब सातवें भाव के स्वामी बुध को कर्क राशि में पांचवें भाव में महत्वपूर्ण डिग्री पर रखा जाता है, तो विवाह की संभावनाएं बौद्धिक और भावनात्मक बंधन का मिश्रण दिखाती हैं। पांचवें भाव में बुध का होना दर्शाता है कि जीवनसाथी बुद्धिमान, युवा और संवादशील हो सकता है। रिश्ता बौद्धिक खोज या रचनात्मक गतिविधियों के माध्यम से शुरू हो सकता है, जिसमें कर्क राशि के प्रभाव के कारण भावनात्मक जुड़ाव पर जोर दिया जाता है। हालांकि, महत्वपूर्ण डिग्री पर होने के कारण ये स्थिति कुछ चुनौतियां ला सकती है। व्यक्ति को विवाह में देरी या जटिलताओं का अनुभव हो सकता है, खासकर गलत संचार या भावनाओं पर अधिक विचार करने के कारण। कर्क राशि में बुध जातक को रिश्तों में संवेदनशील बना सकता है, जिससे मूड स्विंग और भावनात्मक उतार चढ़ाव हो सकता है। सामंजस्यपूर्ण वैवाहिक जीवन के लिए दोनों भागीदारों के लिए भावनात्मक समझ को पोषित करना आवश्यक है। ये स्थिति यह भी बताती है कि जीवनसाथी शैक्षिकी या कलात्मक पृष्ठभूमि से आ सकता है और विवाह में बच्चों या रचनात्मक परियोजनाओं पर अधिक ध्यान दिया जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।